अब एक्सरसाइज 3E, question number 1। ये चैप्टर में क्या है, अब सिर्फ full of problem sums. Okay, question number 1, a line AB is of length 6 cm and the line CD is of length 15 cm. What fraction is the length of AB to that of CD? पहले क्या करना है, लेंथ ऑफ लाइन AB क्या है 6 cm, वो लिख लो। Length of line AB equals to 6 centimeter, ठीक है। अब क्या करना है, length of line CD equals to 15 centimeter, which is also given in your question, ठीक है। अब चाहिए क्या, number 1, the length of AB to that of CD। अब क्या है, length of AB to length of CD, length of AB to that of CD। इसका मतलब क्या है, AB पहला है, ठीक है, AB आगे है तो ऊपर कौन बैठेगा 6, CD बाद में है, नीचे कौन बैठेगा 15। ऐसे करके मत सोचना, ठीक है, सम्स ऐसे सोचना कि यहाँ पे किसके साथ किसका कंपैरिजन है, ठीक है। यहाँ पे length of AB to that of CD, ठीक है, तो मतलब क्या, लेंथ ऑफ AB जो है और टू that of CD जो है वो नीचे रहेगा। समझ में आया? गुड। अब जो है लेंथ ऑफ AB है to that of CD, CD से AB का लेंथ कितना है, ठीक है, ऐसा करके सोचना है। तो यहाँ पे काटा कुटी जाता है तो काटा कुटी कर दो, 2 3 जा, मतलब 2 से नहीं 3 से काटो, 3 2 जा और 3 5 जा, तो आंसर क्या आ जाएगा 2/5, ठीक है, समझ में आया? गुड। अब नंबर 2 क्या है, half the length of AB, तो half of length of AB is equals to half of length of AB। इसका मतलब क्या है, हाफ ऑफ मतलब मल्टीप्लाई लेंथ ऑफ AB क्या था 6, तो 6। आंसर क्या आता है 2 3 जा 6, मतलब क्या 3 आ जाएगा, ठीक है, ये क्या सेंटीमीटर होगा। अब क्या बोला है कि 1/3 ऑफ CD, वो भी निकालना है, ठीक है, 1/3 ऑफ लेंथ ऑफ CD, ठीक है, क्या है 1/3 इंटू CD का लेंथ क्या था 15, मतलब क्या 1/3 ऑफ 1/3 1/3 ऑफ मतलब मल्टीप्लीकेशन, लेंथ ऑफ CD क्या था 15, तो 3 5 जा 15, तो आंसर क्या आ जाएगा 5 सेंटीमीटर, ठीक है। अब क्या करना है ध्यान से देखो, क्वेश्चन क्या था, half of the length of AB to that of 1/3 of CD, मतलब half of length of AB to क्या था, 1/3 ऑफ CD, है ना, इसके तरह। तो क्या हो जाएगा, कौन ऊपर बैठेगा, half of length of AB, मतलब ये पहला वाला ऊपर जाएगा टू 1/3 ऑफ CD, तो नीचे 5 आएगा। तो ये हो गया, ये एक आंसर है, ये एक आंसर है नंबर 2। अब नंबर 3 क्या है, 1/5 of CD to that of AB। तो इसका मतलब AB का लेंथ क्या था, AB का लेंथ क्या था, 6 था, ठीक है, ठीक है। तो क्या होगा, 1/5 ऑफ CD ये निकाल लेना है। इसका मतलब क्या है, 1/5 इंटू CD का लेंथ क्या था, 15, तो 5 3 ज़ा 15, तो आंसर क्या आ गया, 3 सेंटीमीटर। अब AB का लेंथ क्या था, 6 ही था, तो इसका मतलब क्वेश्चन क्या हो जाएगा, 1/5 of CD, 1/5 of CD to that of AB, which is equals to 1/5 of CD कितना था, 1/5 ऑफ CD कितना था, 3, AB का वैल्यू कितना था, 6। अब 3 2 ज़ा 6, तो आ गया 1/2। ये हो गया एक और आंसर। समझ में आया? गुड। चलो moving on to the next. क्या है, subtraction this this from the sum of this this and this. इसमें कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन है, सब्ट्रैक्ट करना है this two from the sum of this this and this. तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये 3 का सम कर दो और माइनस करके ये कर दो, तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब 2 अपने से कर लेना। नंबर 3 क्या है, from a sack of potatoes weighing 120 kg, a merchant sells portions weighing 6 kg 5 वहां दिया हुआ है respectively, how many kg did he sell। इसका मतलब क्या, प्लस करना है, है कि नहीं, वो जितना सारा है सबको प्लस कर दो तो कितना टोटल नंबर आएगा वो पता हो जाएगा, ठीक है, वो पता कर दो तो वो हो गया टोटल केजीज, ठीक है। और उसके बाद क्या होगा, how many kg are still left in the sack, तो 120 से वो वाला जो आंसर आएगा उसको माइनस कर दो, बस आंसर निकल जाएगा। समझ में आया? अब देखो सम्स कैसे करेंगे। यहाँ पे देखो हम तुम लोगों को एक तो नया मेथड सिखाएंगे, ठीक है, ताकि ये सब सम्स कितना इजीली सॉल्व हो सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3 का 1 हम क्या बताए थे, सबको प्लस करना है, ठीक है। तो total quantity ऑफ पोटैटोज कितना है 120 kg, ठीक है। अब नंबर 1 क्या है, कितना पोटैटो वो सेल किया है वो चाहिए, तो क्या हो जाएगा 6 kg plus 5 1/4 kg plus 9 1/2 kg plus 9 3/4 kg। अब क्या करना है, देखो ध्यान से, इसको प्लस करना है। तुम लोग जब करोगे तो क्या करोगे, इसको इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करोगे, इसको इम्प्रॉपर में, इसको इम्प्रॉपर में, फिर एलसीएम लेके सॉल्व करोगे। लेकिन वो मेथड सही है लेकिन टाइम टेकिंग है। तो एक और मेथड देखते हैं, ठीक है। वो मेथड क्या है, देखो ये जो 6 kg है इसको साइड में रख दो, ठीक है, और बाकी इसको सॉल्व कर लो। सॉल्व कैसे करेंगे, ये जो है 5 9 9, ठीक है, इसको अलग कर दो, तो 9 प्लस 9 कितना होता है 18, प्लस 5 कितना होता है 23। अब ये 23 जो आया, 23 के साथ ये 6 करके 29 यहाँ पे रख दो, ठीक है। समझ में आया 29 कैसे आया, यहाँ पे था 6 प्लस ये 5, ये 9 और ये 9, मतलब जितना सारा होल नंबर्स था उनको एडेड अप कर दिया, तो ये हो गया 23। तो 6 प्लस 23 इक्वल्स टू 29 आ गया, ठीक है। तो साइड पे रख दो, और ये जो बाकी नंबर्स है मतलब क्या 1/4 प्लस 1/2 प्लस 3/4, ये सम अप कर लो, ठीक है। ये देखो सम अप करने में यहाँ पे क्या है, ये 4 4 नीचे क्या है सेम है, तो उसको कैसे करेंगे, उसको एक साथ ले लो, ये जो हाफ है इसको साइड में रख दो, तो क्या होगा 1/4 प्लस 3/4, ठीक है। अब ये जो हाफ है इसको साइड में रख दो। अब 1/4 प्लस 3/4 क्या होता है, नीचे अगर सेम डिनोमिनेटर होता है तो एलसीएम वही हो जाता है और ऊपर वाला क्या हो जाता है फिर सिर्फ प्लस हो जाता है, तो 3 और 1 3 और 1 4 हो जाता है, ठीक है। तो 4/4 प्लस हाफ, ठीक है, तो 4/4 क्या हो जाता है 1 हो जाता है। अब ये जो 1 होता है मतलब यहाँ पे आंसर क्या आया 1 प्लस 1/2। अब इसके आगे क्या था 29 प्लस था, ठीक है। अब क्या हो जाएगा 29 प्लस 1 30 एंड हाफ। समझ में आया कि नहीं, यहाँ पे प्लस लिख दो, ठीक है। यहाँ पे तुम 29 प्लस लिख के चलो, ठीक है, तो ये इक्वल्स टू दे दो। ये लिखने का जरूरत नहीं है, ठीक है। ये पोर्शन तुम अगर लिखो या ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता है उससे, ठीक है। तो ये तुम लिख सकते हो, ऐसे करके भी तुम सॉल्व कर सकते हो, तो इससे क्या हो जाता है, इजी हो जाता है सम, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे हम क्या किए, 29 प्लस 1 प्लस 1/2 है, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं 29 प्लस 1 30, और ये जो हाफ आता है ये हाफ यहाँ पे होल नंबर के साथ ये जुड़ जाता है, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि 30 प्लस 1/2 ये करने का जरूरत होता है, ठीक है, अगर ये प्रोसीड्योर होता है तो ये प्रोसीड्योर में यूज कर सकते हो तुम लोग, और ये प्रोसीड्योर अगर अच्छा नहीं लगता है तो तुम लोग वो नॉर्मल मेथड, उससे भी यही आएगा 30 एंड हाफ तुम्हारा जो मेथड है उससे, मतलब इसको इम्प्रॉपर करके फिर एलसीएम लेके फिर यही वाला मेथड से 30 एंड हाफ आएगा। ठीक है, इतना केजी ये हो गया मेरा टोटल केजी। ठीक है, अब क्वांटिटी ऑफ पोटैटोज लेफ्ट कितना होगा, नंबर 2 कितना हो जाएगा, कितना लेफ्ट है, लेफ्ट है 120 माइनस, मतलब पूरा कितना था 120 केजी, तो 120 केजी माइनस यहाँ पे 30 एंड हाफ, मतलब 30 होल नंबर 1/2, तो ये माइनस कर दो तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे 120 माइनस 32 60, 61/2, यहाँ पे 2 एलसीएम होता है, 120 इंटू 2 क्या होता है 12 2 24, 240 माइनस 61, तो 240 माइनस 61 करोगे तो क्या हो जाएगा 179/2। अब इसको मिक्स्ड में करना है क्योंकि मेरा सम क्या है, किस में है, मिक्स्ड में है, तो सम मिक्स में होगा तो आंसर भी मिक्स्ड में करना है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा 89 होल नंबर 1/2 केजी, ये हो जाएगा आंसर। तो एक आंसर मेरा ये आ गया, दूसरा आंसर मेरा ये आ जाएगा। समझ में आया सम? ये वाला मेथड अगर समझ में नहीं आता है तो इसमें मत करो, तुम लोग नॉर्मली करो, लेकिन उसमें थोड़ा ज्यादा कैलकुलेशन है, लेकिन हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं। ठीक है, ये लास्ट में सिर्फ जो होल नंबर है उसको एडेड अप कर देना और जो फ्रैक्शन है उसको अपने से साइड में रख देना। यही वाला, ये जगह ही थोड़ा ट्रिकी है और बाकी सारे I hope समझ में आ गया है। ठीक है।